प्रिय विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर खेमचंद महावर, सह आचार्य राजनीति विज्ञान, राजकीय महाविद्यालय बहरोड। आज हम मत्स्य विश्वविद्यालय के पाठ्यक्रम के अनुसार बीए द्वितीय वर्ष के विद्यार्थियों के लिए उनका जो प्रथम प्रश्न पत्र है, प्रमुख राजनीतिक व्यवस्थाएँ, उसके उसके अंतर्गत ब्रिटेन के संविधान का अध्ययन हम कर रहे थे। और ब्रिटेन के संविधान के अंतर्गत पिछले वीडियो में मैंने ब्रिटेन के संविधान की विशेषताओं की चर्चा की थी। इस वीडियो में भी हम ब्रिटेन के संविधान की जो शेष बची विशेषताएँ हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। जैसा कि पूर्व में भी मैंने आपको बताया था कि ब्रिटेन का संविधान विश्व का एक ऐसा संविधान है, ऐसा अलिखित संविधान है, अभिसमय पर आधारित संविधान है, स्वतः विकसित संविधान है, जिसका अध्ययन प्रत्येक विद्यार्थी को बहुत शिद्दतता के साथ करना चाहिए, क्योंकि समस्त संसदात्मक शासन व्यवस्था वाले देशों को समझने के लिए सबसे पहले यदि हम ब्रिटिश संवैधानिक शासन व्यवस्था या ब्रिटेन के संविधान का विकास कैसे हुआ उसको यदि हम समझते हैं तो आगे संस्था संसदीय शासन व्यवस्था वाले देशों के संविधान को समझने में बहुत सुविधा हो जाएगी। उसी संदर्भ में इससे पूर्व हमने जैसा कि ब्रिटेन के संविधान का विकास कैसे हुआ उसके बारे में, ब्रिटेन के संविधान की कुछ विशेषताएँ और अब उससे आगे उसकी कुछ शेष बची विशेषताएँ हैं उसकी चर्चा करते हैं। अक्सर परीक्षाओं में ब्रिटेन के संविधान की दो विशेषताएँ बताइए, इस प्रकार का छोटा प्रश्न भी आता है। ब्रिटेन के संविधान की प्रमुख विशेषताएँ बताइए, इस संदर्भ में बड़ा प्रश्न भी आता है। तो विद्यार्थियों को इस अध्याय का गहनता से अध्ययन करना चाहिए। ये कुछ विशेषताएँ जो पिछले वीडियो में भी देखने को मिली थी, यहाँ पुनः प्रस्तुत है और उससे आगे जो पिछला अध्ययन हमने किया था उससे आगे की विशेषताएँ इस प्रकार से है। धर्मनिरपेक्षता की स्थिति, देखिए पुस्तकों में कई बार ये इस प्रकार से लिखा होता है कि धर्मनिरपेक्ष संविधान नहीं, तो ये टाइटल जो है धर्मनिरपेक्ष संविधान नहीं, ये युक्तिसंगत नहीं है, इसलिए मैंने इस विशेषताओं को धर्मनिरपेक्षता की स्थिति के रूप में लिखा है और आगे जस्टिफाई किया है कि क्या स्थिति है। देखिए, भारतीय संविधान के बारे में कहा जाता है कि भारतीय संविधान धर्मनिरपेक्ष है, अर्थात धर्मनिरपेक्षता का मतलब कि भारतीय भारतीय संविधान ना तो किसी धर्म को प्रोत्साहित देगा ना किसी धर्म का विरोध करेगा, अर्थात सभी धर्मों का समान संरक्षण होगा। ये भारतीय संदर्भ में है, किंतु इंग्लैंड के संदर्भ में स्थिति दूसरी है।
इंग्लैंड के संदर्भ में स्थिति दूसरी है, अर्थात यद्यपि वहाँ भी उस प्रकार की धार्मिक स्वतंत्रता है जिस प्रकार की धार्मिक स्वतंत्रता सब जगह होनी चाहिए, भारत में भी है। वहाँ का प्रत्येक नागरिक एक निम्न पद से लेकर प्रधानमंत्री तक बिना धर्म का भेदभाव किए बन सकता है। किंतु जब बात सम्राट और साम्राज्ञी की आती है तो वहाँ स्थिति थोड़ा सा अलग हो जाती है। उस संदर्भ में ब्रिटेन का संविधान धर्मनिरपेक्ष नहीं कहा जा सकता। हालाँकि वो उनकी अनूठी विशेषता है, क्योंकि ब्रिटेन में सम्राट और साम्राज्ञी या राजा और रानी जो है वो केवल प्रोटेस्टेंट ईसाई ही हो सकता है। जैसा कि हम जब जानते हैं कि ब्रिटेन में दो बड़े समुदाय हैं, प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक। तो वहाँ के जो राजा और रानी होगा या होगी वो प्रोटेस्टेंट ईसाई ही होगा, क्योंकि राजा रानी वंश परंपरा के आधार पर ही चुने जाते हैं। इस प्रकार से ब्रिटेन के संविधान में धर्म व्यवस्था की स्थिति इस प्रकार की है। दूसरा, संसद की सर्वोच्चता। ब्रिटेन की संसद विश्व की समस्त संसदों से शक्तिशाली मानी जाती है, क्योंकि ब्रिटेन की संसद किसी भी प्रकार का निर्णय जो लेती है वो सर्वमान्य होता है। जैसा कि वहाँ के एक विद्वान है डी लोम, ये नाम याद रखिएगा, डी लोम, और उनका प्रसिद्ध कथन है कि ब्रिटिश संसद पुरुष को स्त्री और स्त्री को पुरुष बनाने के अतिरिक्त कुछ भी कर सकती है। अब इस वाक्य से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ब्रिटेन के संविधान कितनी शक्तिशाली है। इसी संदर्भ में हुग ने कहा है, संसद चाहे जो कर सकती है और मनुष्यकृत कानून द्वारा जो परिणाम प्राप्त होते हैं उन्हें प्राप्त कर सकती है। डाइसी ने भी संसद की सर्वोच्चता का गुणगान करते हुए कहा है कि कानूनी दृष्टि से हमारी राजनीतिक संस्थाओं की प्रमुख विशेषताएँ संसद की सर्वोच्चता है। संसद की शक्ति इतनी सर्वोच्च है कि उसको व्यवस्थापन द्वारा भी सीमित नहीं किया जा सकता। अर्थात वहाँ का जो सम्राट है वो संसद द्वारा बनाए गए कानूनों को केवल औपचारिक रूप से हस्ताक्षर करता है, उस हस्ताक्षर करना अनिवार्य है। लोकसभा का उतना दखल नहीं होता है और जो न्यायपालिका है वो भी सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय को, सॉरी, न्यायपालिका है वो भी संसद के निर्णय को पलट नहीं सकती है, इसलिए वहाँ की संसद सर्वोच्च कहलाती है। अगली विशेषता मिश्रित संविधान। देखिए, मिश्रित संविधान का यह अर्थ यह नहीं है कि ब्रिटेन का संविधान अलग-अलग देशों से लिया गया है, क्योंकि ब्रिटेन का संविधान तो विश्व के संविधानों का जनक है। यहाँ मिश्रित संविधान का सीधा सा अभिप्राय यह है कि ब्रिटेन के संविधान में सभी तीनों प्रकार की शासन प्रणालियाँ, राजतंत्र, लोकतंत्र, कुलीन तंत्र, तीनों शासन प्रणालियों के दर्शन होते हैं। ये सीधा सा अर्थ यहाँ है।
राजतंत्रात्मक इसलिए क्योंकि राजा जो है वो वंश परंपरा के आधार पर एक ही कुल कुल से, एक ही परिवार से चुना जाता है। कुलीन तंत्र इसलिए कि ब्रिटेन की की जो संसद है उसका जो अपर हाउस है, लॉर्ड सभा, वो लॉर्ड सभा में जो सदस्य चुने जाते हैं वो कुछ अधिकांश तक कुल के आधार पर चुने जाते हैं। कुछ जो पियर्स होते हैं, कुछ ईसाई होते हैं, कुछ धनवान होते हैं, वो वंश परंपरा के आधार पर चुने जाते हैं। वो कुलीन तंत्र इस प्रकार से है। लोकतंत्र, चूँकि वहाँ जो अंतिम सत्ता है वो जनता में निवास करती है। इंग्लैंड का संविधान में एक साधारण बहुमत से परिवर्तन किया जा सकता है और समस्त शक्ति जो है ना लॉर्ड सभा के पास है ना सम्राट के पास है, बल्कि वो संसद के पास या यूँ कहें कि मंत्रिमंडल के पास है। और मंत्रिमंडल जो है वो कॉमन सभा का या एक जनता का सच्चा प्रतिनिधि है। तो इस प्रकार से वैसे संविधान है। विधि का शासन, जैसे कि आपने सुना होगा कि ए वी डाइसी जिन्होंने रूल ऑफ लॉ नामक पुस्तक लिखी थी, तो ब्रिटेन का संविधान उसी रूल ऑफ लॉ पर आधारित है, उसी विधि के शासन पर आधारित है। अर्थात यदि किसी व्यक्ति ने विधि का उल्लंघन किया है तो सामान्य व्यक्ति से लेके विशिष्ट व्यक्ति तक दंडित किया जाएगा या दंड का भागी होगा। यदि विधि के शासन के अतिरिक्त और किसी चीज़ का उल्लंघन किया है तो फिर वो दंड का भागी नहीं होगा। उसी प्रकार से वहाँ एक अन्य विशेषता इसकी है, द्विदलीय शासन व्यवस्था। ब्रिटेन में सामान्यतः दो दल हैं, एक उदार दल, एक अनुदार दल। बाद में जो अनुदार दल है वो मजदूर दल के रूप में परिणत हो गया है। तो इस प्रकार से वहाँ द्विदलीय शासन व्यवस्था है। विश्व के अन्य देशों में जहाँ बहुदलीय शासन व्यवस्था है वहाँ सरकारें अक्सर अस्थिर होती है। कभी वो दो साल में गिर जाती है, कभी कुछ दिनों में गिर जाती है, पाँच साल पूर्ण नहीं कर पाती है बहुमत के अभाव में। किंतु ऐसी स्थिति इंग्लैंड में नहीं है। इंग्लैंड में जो सत्ता संघर्ष होता है या बहुमत इधर या उधर होता है, वो इन दोनों दलों के बीच ही होता है। इसलिए वहाँ की शासन व्यवस्था में स्थिरता पाई जाती है, सुदृढ़ता पाई जाती है। ये द्विदलीय शासन व्यवस्था की एक सुपरिणाम है। इसके अतिरिक्त सिद्धांत और व्यवहार में अंतर। ब्रिटेन के संविधान में सिद्धांत और व्यवहार का अंतर भी पाया जाता है। अर्थात जैसा संविधान दिखाई देता है वैसा संविधान है नहीं, और जैसा है वैसा दिखाई नहीं देता। जैसा कि मुनरो ने कहा है, वहाँ के प्रसिद्ध विद्वान रहे हैं मुनरो, उन्होंने कहा है कि ब्रिटिश संविधान की अद्भुत विशेषता है कि वह जैसा दिखाई देता है वैसा है नहीं, और जैसा है वैसा दिखाई नहीं देता। अब ऐसी क्या चीज़ें हैं, तो एक दो एग्जाम्पल से हम समझेंगे कि जैसे कि कहा जाता है कि ब्रिटेन जो है वह संसदीय संप्रभुता उसको है, यानी कि विश्व का सबसे शक्तिशाली संसद है। किंतु और गहराई से जाएँगे तो हम पाएँगे कि ब्रिटेन की संसद संप्रभु तो है, सर्वोच्च शक्तिशाली भी है, किंतु उस संसद में से जो सबसे ज़्यादा शक्तिशाली है वो मंत्रिमंडल है। अब संसद में तो सम्राट भी आ गया, शक्तिशाली नहीं है। संसद में लोकसभा भी आ गई, शक्तिशाली नहीं है। संसद में कॉमन सभा भी आ गई, वो शक्तिशाली नहीं है, बल्कि शक्तिशाली है मंत्रिमंडल। कॉमन सभा में आलोचना, प्रत्यालोचना, विचार विमर्श होता है, किंतु अंतिम शक्ति या प्रैक्टिकली व्यवहारिक तौर पर जो शक्ति होती है वो मंत्रिमंडल के अंदर ही होती है। इस प्रकार से सिद्धांत व्यवहार का यह अंतर पाया जाता है। दूसरा यह भी कहा जाता है, दूसरा अंतर यूँ कहें या दूसरा एग्जाम्पल लें कि ब्रिटेन में <clears throat> राजतंत्रात्मक शासन व्यवस्था है और कोई भी कानून बिना सम्राट, बिना साम्राज्ञी या बिना राना, रानी राजा के हस्ताक्षर के बिना पारित नहीं होता, इसलिए वहाँ राजतंत्रात्मक शासन व्यवस्था है। किंतु व्यवहार में जब संसद कोई भी कानून पारित करती है तो उस कानून पर, उस विधेयक पर सम्राट हस्ताक्षर करने के लिए बाध्य है, इसलिए सम्राट वहाँ नाम मात्र की शक्ति है, एक शानदार कठपुतली नाम दिया गया है उसको। इस प्रकार से सिद्धांत व्यवहार में वहाँ अंतर पाया जाता है। एक और विशेषता इसकी प्राचीनतम लोकतांत्रिक व्यवस्था, जैसा कि हम इसकी विशेषताएँ और विशेषताओं से पूर्व जब हमने इसके अनेक कालों की बात की थी, उन कालों में जैसे नॉर्मन जीवन था, प्लांटेगनेट काल था, ट्यूडर काल था, स्टुअर्ट काल था, इन सभी हनोवर काल, इन सभी में हमने देखा था कि किस तरह से ब्रिटेन में एक एक पद, एक एक संरचना का विकास होता है, चाहे प्रिवी काउंसिल हो, चाहे मैग्नम कॉन्सिलियम हो, उनके परिणाम स्वरूप चाहे मंत्रिमंडल हो, चाहे संसद हो, चाहे प्रधानमंत्री पद हो, ये सभी का विकास शनै शनै वहाँ पे हुआ है। तो ब्रिटेन का जो संविधान है या ब्रिटेन की जो संसद है, ब्रिटेन की शासन प्रणाली है, इसकी प्राचीनतम लोकतांत्रिक संविधान या शासन कहा जाता है, जिनका विकास स्वतः ही हुआ है, जैसा कि हमने पूर्व में भी पढ़ा है। तो इस प्रकार से इसकी विशेषताएँ हैं, विद्यार्थियों को गहनता से इनका अध्ययन करना चाहिए।